नमस्कार दोस्तों, Majha Technical चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि काफ़ी सारे ऐसे यूट्यूब क्रिएटर्स हैं जिनका चैनल under review में चला जाता है, यानी कि मोनिटाइजेशन के लिए अप्लाई कर देते हैं और जैसे ही अप्लाई करते हैं, अप्लाई के बाद वो चैनल जो है ऑटोमेटिक under review में चला जाता है और उसी बीच किसी क्रिएटर्स की तरफ से copyright strike आ जाता है। अब उस परिस्थिति में क्या वो आपका YouTube channel का monetization on hoga या फिर नहीं होगा, वो आज इस video में हम आपको बताने वाले हैं। ये कंफ्यूजन आज के डेट में काफ़ी सारे क्रिएटर्स के साथ भरा पड़ा हुआ है। यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे अगर आप देखेंगे तो नए जितने भी क्रिएटर्स हैं जो अपना किसी न किसी तरीके से वॉच टाइम या फिर सब्सक्राइबर वहाँ पे बढ़ाने के लिए कुछ ऐसे कंटेंट पे वीडियो बना देते हैं जो कंटेंट इलीगल होता है। वो वेबसाइट जो है आपको अधिकार नहीं देता है, लेकिन उसके बावजूद भी क्रिएटर्स अपना वॉच टाइम या फिर सब्सक्राइबर पुराने के लिए उस कंटेंट पे वीडियो बनाते हैं। लेकिन चलिए अगर हम वीडियो बना भी दिए हुए हैं और मेरे चैनल पे 4000 घंटा वॉच टाइम पूरा हो चुका है और 1000 सब्सक्राइबर पूरा हो चुका है और पूरा होने के बाद अगर चैनल को हम under review में डाल दिए हैं और उसी बीच किसी के तरफ से मेरे चैनल पे स्ट्राइक डाल दिया जाता है, तो क्या उस परिस्थिति में मेरे चैनल पे कोई इफेक्ट पड़ेगा, मेरे मोनिटाइजेशन टैब पे किसी तरीके का इफेक्ट पड़ेगा, वो आज इस video में हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले जो इसका सबसे बड़ा रीजन है वो आप रीजन आप समझ लीजिए। अगर स्ट्राइक लगता है तो स्ट्राइक से आपके मोनिटाइजेशन टैब पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। ये सबसे बड़ा जो रीजन आपके माइंड में ये कंफ्यूजन होगा, इस कंफ्यूजन को आप दूर कर दीजिए। copyright strike या फिर कॉपीराइट क्लेम से आपके YouTube channel का जो वहाँ पे मोनिटाइजेशन टैब है उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है जब तक तीन स्ट्राइक लगातार नहीं लग जाए। इस बात को भी आप समझ लीजिए। अगर एक महीना के अंदर तीन copyright strike लगातार आपके चैनल पे कोई डाल देता है तो उस बीच आपका YouTube channel जो है ऑटोमेटिक यूट्यूब की तरफ से सस्पेंड कर दिया जाता है। लेकिन अगर आपका चैनल under review में पड़ा हुआ है और वहां पे एक स्ट्राइक आ जाता है तो उससे आपके YouTube channel के मोनिटाइजेशन पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। काफ़ी सारे क्रिएटर्स वहाँ पे सोचते हैं कि मेरा चैनल जो है under review में पड़ा हुआ है तो यूट्यूब को ये पता चल रहा है कि copyright strike लगा हुआ है, तो हो सकता है उस बीच यूट्यूब की तरफ से मोनिटाइजेशन को जो है ऑफ कर दिया जाए या फिर डिसेबल कर दिया जाए। तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अगर किसी कारण से स्ट्राइक आ भी जाता है तो उससे यकीन मानिए आपके copyright strike पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। लेकिन इफेक्ट कहाँ पे पड़ेगा वो भी आप समझ लीजिए। कई बार क्या होता है कि क्रिएटर्स जैसे ही अपने YouTube channel पे 4000 घंटा वॉच टाइम पूरा होता है और वन के सब्सक्राइबर पूरा होता है, तुरंत वो मोनिटाइजेशन के लिए अप्लाई कर देते हैं। अब यहाँ पे इस पॉइंट को आप अच्छे से समझिएगा। अगर इस पॉइंट को आप अच्छे से समझ लेंगे तो एक तो हम कंफ्यूजन पहले दूर कर ली कर दिया आपका कि वहाँ पे स्ट्राइक और मोनिटाइजेशन का कोई भी संबंध नहीं है। और ये जो दूसरा पॉइंट हम आपको बताने जा रहे हैं, इस पॉइंट को आप अच्छे से समझ लेंगे तो सारा कंफ्यूजन जो है वो आपका यहाँ पे दूर हो जाएगा। अब समझना आपको क्या है कि जैसे काफ़ी सारे क्रिएटर्स जो है जैसे ही यूट्यूब चैनल पे 4000 घंटा और 1000 सब्सक्राइबर पूरा होता है तुरंत वो मोनिटाइजेशन के लिए क्या कर देते हैं, अप्लाई कर देते हैं। और जाहिर सी बात है जैसे ही आप अप्लाई करते हैं आपका चैनल जो है under review में वहाँ पे चला जाता है। अब उस बीच अगर कोई स्ट्राइक डाल रहा है तो वहाँ पे स्ट्राइक डालने से होता क्या है कि जिस वीडियो पे स्ट्राइक लगता है वो वीडियो आपके चैनल से क्या हो जाता है, डिलीट हो जाता है। वो वीडियो जो है यूट्यूब की तरफ से हटा दिया जाता है। अब जब वीडियो हटेगा तो उससे आपके चैनल पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, उस वीडियो पे जितना सारा व्यू होगा वो व्यू जो है आपके चैनल से कट हो जाएगा। ये आप सबसे पहले आप समझिए, अगर कोई वीडियो आपके चैनल से डिलीट होता है तो उसका व्यू जितना होगा वो कट होगा और साथ ही साथ उस वीडियो के द्वारा जितना भी वॉच टाइम आपके चैनल पे आया होगा वो वॉच टाइम आपका कट हो जाएगा। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि अगर स्ट्राइक लगता है तो उससे इफेक्ट क्या पड़ेगा कि जितना आपका व्यू वहां पे होगा या फिर वॉच टाइम होगा वो आपके चैनल से माइनस हो जाएगा। सब्सक्राइबर पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ये आप समझ लीजिए। अगर उस वीडियो को देखकर जितने भी दर्शक आपको चैनल को सब्सक्राइब किए हुए हैं तो सब्सक्राइबर में कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, सब्सक्राइबर जितना का जितना है उतना ही रहेगा। लेकिन अगर वीडियो डिलीट होगा तो उससे आपका व्यू और प्लस वॉच टाइम वो कट हो जाता है। अब कट होगा तो फिर क्या होगा क्रिएटर्स के साथ, ये भी आप समझ लीजिए। तो चैनल उतना दिन तक under review में रुका हुआ रहेगा जब तक आपके चैनल पे फिर से 4000 घंटा वॉच टाइम पूरा नहीं हो जाता है। व्यू का कोई मतलब नहीं होता है, ये आप मोनिटाइजेशन के बारे में जानते हैं कि YouTube channel monetization के लिए व्यू का कोई भी लेना देना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटा का वॉच टाइम का जरूरत होता है। तो यहाँ पे आपका चैनल under review में रोक दिया जाएगा, ये आप समझ लीजिए। अगर इस तरीके से आपके साथ प्रॉब्लम का सामना आपको करना पड़ा है तो आपका चैनल जो है under review में यूट्यूब की तरफ से रोक दिया जाएगा, स्टॉप कर दिया जाएगा और वो तब तक रुका हुआ रहेगा जब तक आपके चैनल का वॉच टाइम 4000 घंटा पूरा नहीं हो जाता है। और जैसे ही 4000 घंटा वॉच टाइम पूरा होगा तुरंत आपके चैनल का जो मोनिटाइजेशन है वो यूट्यूब की तरफ से इनेबल कर दिया जाएगा। और जाहिर सी बात है जैसे ही इनेबल होगा आपके चैनल पे या फिर आपके यूट्यूब वीडियो पे ऐड रन करना शुरू हो जाएगा और उसके बाद जो है फिर आगे का प्रोसेस जो होता है वो एडसेंस आप वेरीफाई कराएंगे और उसके बाद जो है अर्निंग करना शुरू कर देंगे। लेकिन सबसे बड़ा जो दो रीजन होता है कि एक तो स्ट्राइक लगेगा तो उससे आपके मोनिटाइजेशन टाइप पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आप कई बार काफ़ी प्रतिभागी जो तेज प्रतिभागी होते हैं, यहाँ पे कुछ ऐसे भी प्रतिभागी हैं जो फ्यूचर देख के वहाँ पे अपने चैनल को मोनिटाइजेशन में डालते हैं, ये एक बहुत बेहतर होता है। कभी भी अपने YouTube channel का मोनिटाइजेशन तब आप वहाँ पे अप्लाई कीजिए जब 1000 से वहाँ पे 50 या 60 सब्सक्राइबर ज़्यादा हो गया हो। लेकिन अगर सब्सक्राइबर ज़्यादा भी नहीं है तो वॉच टाइम थोड़ा बहुत वहाँ पे ज़्यादा होने दीजिएगा, चूँकि ये कोई नहीं जानता है कि under review में रहेगा तभी हो सकता है कोई स्ट्राइक डाल दे। अगर आप इलीगल वीडियो बनाए हुए रहेंगे तब, अगर इलीगल आप नहीं बनाए हैं तब तो आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जाहिर सी बात है कोई इसी की तरफ से आपके चैनल पर स्ट्राइक नहीं आएगा।
लेकिन अगर वैसे क्रिएटर्स है जो गलत वीडियो बनाए हुए और उनको लगता है कि कहीं ना कहीं से स्ट्राइक आने वाला है और इस चक्कर में आप वीडियो बनाए हुए हैं, तो आपके लिए बेहतर ये होगा कि आप कुछ दिन इंतजार और कर लीजिए और वॉच टाइम को जो है थोड़ा ज़्यादा ग्रो करा लीजिए। तो चूंकि उससे होगा क्या कि अगर किसी वीडियो पे वहाँ पे स्ट्राइक लगता है और वो वीडियो रिमूव होता है तो मान लीजिए उतना वॉच टाइम वहाँ पे आपके चैनल से कट भी हो जाएगा तो भी चार हज़ार घंटा आपके चैनल पे सेव रहेगा, तो वहाँ पे मोनिटाइजेशन को इनेबल करने में यूट्यूब को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा और स्ट्राइक लगने के बाद भी आपके चैनल का मोनिटाइजेशन यूट्यूब की तरफ से ऑन करके दे दिया जाएगा। तो यही दो इफेक्ट पड़ता है। तो इसमें काफ़ी सारे दर्शक हैं जो यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर कंफ्यूज होते रहते हैं और डायरेक्ट जो है किसी क्रिएटर से संपर्क हो नहीं पाता है। इसको लेकर जो है जो नए क्रिएटर्स होते हैं खासकर उनके माइंड में काफ़ी सारा टेंशन हो जाता है कि क्या इस तरीके से हो सकता है कि अगर मेरे यूट्यूब चैनल जो है वहाँ पे under review में चला गया है और उसी बीच किसी के तरफ से स्ट्राइक आ जाता है और मेरे यूट्यूब वीडियो से उस यूट्यूब चैनल से उस वीडियो को डिलीट कर दिया जाता है, तो इफेक्ट यही पड़ेगा कि जो उस वीडियो का वॉच टाइम होगा वो वॉच टाइम वहाँ पे माइनस हो जाएगा, लो हो जाएगा और जितना उसका वॉच टाइम होगा उतना दिन आपको वेट करना पड़ेगा, उतना दिन जो है आपका चैनल under review में रोका गया रहेगा और जैसे ही आपके चैनल का वहाँ वॉच टाइम पूरा होगा तुरंत आपके चैनल का मोनिटाइजेशन ऑन कर दिया जाएगा। लेकिन आपको समय का वहाँ पे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि कई बार प्रतिभागी सोचते हैं कि मेरा एक साल पूरा हो गया है, जैसे एक साल का समय दिया जाता है और आपका चैनल under review में चला गया है, स्ट्राइक लगा, तो उसमें हुआ क्या कि वहाँ पे आपका वॉच टाइम माइनस हो गया, तो उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये यूट्यूब वहाँ पे देखता है कि आपका चैनल ऑलरेडी under review में आया हुआ था, लेकिन स्ट्राइक लगने के कारण आपका क्या हुआ है, वॉच टाइम जो है वहाँ पे माइनस हुआ है, तो उसके लिए यूट्यूब जो है आपको समय बढ़ा के देती है और उस समय में वॉच टाइम आप पूरा कीजिए और जैसे ही पूरा होगा यूट्यूब की तरफ से आपके चैनल का मोनिटाइजेशन जो है वो इनेबल करके दे दिया जाता है।